मेरा नाम विजय भाई है। मैं bharat jan andolan का राष्ट्रीय संयोजक हूँ और मैं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ इस इलाके में काम कर रहा हूँ आदिवासी और किसानों के साथ। अभी जो प्रश्न ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट का आ, मामला है जिसके तहत उनने बड़े पैमाने पर लोगों को हटाने की बात की है, उसको समझने की ज़रूरत है। वो तो एक लीगल स्ट्रेटेजी है, लेकिन जिस तरह से वनाधिकार पर हमला शुरू से हुआ है उसको भी समझने की ज़रूरत है। अब देखिए, वनाधिकार जो है पूरे देश में वनाधिकार मान्यता कानून ये पूरे दुनिया का सबसे बड़ा भू सुधार कानून है, है ना, लैंड रिफॉर्म कानून है, जिसके तहत करीब 75 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ लैंड की प्रश्न है। तो अब ये बड़ा प्रश्न है आज की युग में, जहां मतलब एज ऑफ फाइनेंस के युग में कोई भी सरकार, वो पहले की सरकार हो अभी के सरकार हो, वो बड़े पैमाने पर इसको जो है ना देखता है कि पूंजी, क्योंकि पूरे जो नवउदारवादी सरकार है, आ, पहले की सरकार और अभी तो ये एग्रेसिवली नवउदारवाद को मानने वाले सरकार, ये चाहते हैं कि पूंजी कैसे आए। अब पूंजी जो है आज के तारीख में पूरे दुनिया में सिर्फ चार चीज पर जो है वो कंसंट्रेट कर रहा है, जिससे वो एक्यूमुलेट कर सकता है। तो फर्स्ट है कि नेचुरल रिसोर्सेस, जल, जंगल, जमीन, हाँ, खदान, उसके बाद भोजन, शिक्षा और स्वास्थ्य, ये चार चीज से कैपिटल एक्यूमुलेट कर सकता है। तो ये जो जंगल का प्रश्न है, इसमें बड़े पैमाने पर इंटरनेशनल कैपिटल का जो है निगाह है। इसीलिए पहले से भी मनमोहन सिंह जी के सरकार के समय में भी ये इसको डाइल्यूट करने के लिए चाहते थे, और आज ये हालत है कि कोई भी प्रदेश में सही ढंग से इस कानून को आ, समझते हुए इसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं किया। जो भी हुआ है सिर्फ एडहॉक हुआ है और कानून के आ, मनसा को कोई समझा नहीं है, क्योंकि वो पॉलिटिकल विल भी नहीं है ना, कोई भी सरकार का पॉलिटिकल विल नहीं है कि ये लैंड रिफॉर्म करेंगे इसको, है ना, कि फॉरेस्ट का एक डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ गवर्नेंस होगा, ये कोई भी सरकार की इच्छा नहीं है, क्योंकि रिसोर्सेस सबसे ज़्यादातर वहीं पर है आज के तारीख में। तो इसीलिए सरकारें कोशिश तो करते हैं कि किसी भी, क्योंकि उनकी पहला जो मंशा था जब ये इंट्रोड्यूस होता वो कानून, ये सिर्फ कुछ चंद लोगों को इंडिविजुअल पट्टा देकर जो है वो साफ कर देंगे, मतलब ख़त्म कर देंगे। और यहाँ तक कि उस समय में पार्लियामेंट में सरकार ने ये बोला था कि पूरे जंगल का 1.76 परसेंट का लैंड जो है वो लोगों को दी जाएगी, ये हमारे पास आंकड़ा है। अब जब बहस और संघर्ष के कारण ये कानून की मंशा बदल गई, उसका सोच और उसका तौर तरीका बदल गया, तो ये बात जो है हुक्मरान को पचा नहीं पा रहे हैं हुक्मरान, क्योंकि पूरे जंगल जो है लोगों के अधीन में आएगा, तो ये करना नहीं चाहते हैं, क्योंकि हर चीज़ में लोगों से ही आपको पूछना पड़ेगा। तो ये अभी बड़ा प्रॉब्लम है। तो अभी इस कानून को ख़त्म करने के लिए कोशिश ये हो रहा है कि कोर्ट के जरिए से और और एक दूसरा लेजिस्लेशन जो भारतीय वन अधिनियम का अमेंडमेंट संशोधन करते हुए वो जो ला रहे हैं, ये पूरी तरह से जो है ये जो भू सुधार होने वाला था, डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ फॉरेस्ट गवर्नेंस होना चाहिए था, इसको ख़त्म करेंगे। तो हमारे लिए जो आज के तारीख में जो लोग सांगठनिक रूप से उस इलाके में, जंगल इलाके में काम कर रहे हैं, ये कोशिश यही हो रहा है कि कि पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन जो है पूरे मैदानी इलाके में हो, जिसमें कि पीपल्स मोबिलाइजेशन प्लस जो अपोजिशन पार्टीज के साथ मिलते हुए इसको दबाव डाला जाए। ये नंबर एक स्ट्रेटेजी। नंबर दो लीगल स्ट्रेटेजी में ये है कि जो अपोजिशन है अभी करीब सुप्रीम कोर्ट में प्राइवेट पार्टीज के पंद्रह केस, पंद्रह इंटरवेंशन हुआ है और अलग-अलग वकील हैं। तो हम लोगों का कोशिश ये है कि, और इस मीटिंग में भी हम लोग यही बात रखने जा रहे हैं कि भाई ये जो पिछले इलेक्शन में वो जो अपोजिशन की हार हुई, उससे सीखते हुए सुप्रीम कोर्ट में भी जो प्राइवेट पार्टीज का पंद्रह इंटरवेंशन है, उनके वकील साथ में बैठ के जो है नोट शेयर करें। और क्वेश्चन तो ये करना चाहिए कि ये 2008 का ये जो आ, केस है, इस पर मंशा था कि ये संवैधानिक है कि नहीं, उस पर चर्चा किया जाए, एविक्शन कैसे हो सकता है, इस पर एक कोऑर्डिनेटेड वे में बात करना चाहिए। धन्यवाद।